What is abolition of slavery? Okay, slavery means you know that okay जो दास प्रथा था ओके उसे कैसे हटाया गया। उससे पहले ओके हमें ये जानना है कि दास प्रथा ओके कहाँ से स्टार्ट हुआ है, ओके कहाँ से यूरोप में ये स्टार्ट हुआ है। तो अगर हम बात करते कि फ्रांस का कैरिबियन ओके कॉलोनीज यानी कि गौडलप ओके डोमिनक सेंट डोमिंगो और उसके बाद मार्टिनक, ये फ्रांस का कॉलोनी हुआ करते थे। अब ये जो कैरिबियन ओके वो क्या है, अमेरिकन कंट्री है। तो वहाँ से okay tobacco, sugar, indigo, coffee okay लेकर वो लोग पूरे यूरोप में क्या करते थे, सेल करते थे। यानी कि यूरोप में ओके ये सब चीज़ों का बहुत डिमांड था, ठीक है। तो यहाँ से ओके अमेरिका से ओके वो लोग लेकर आकर यूरोप में क्या करते थे, सेल करते थे। बेसिकली ओके हम लोग क्या देखते थे पहले ओके ज़्यादातर यूरोपियन कंट्रीज ट्रेड ही ओके करते थे। तो धीरे धीरे अब ओके यूरोपियंस का वर्कर्स ओके यहाँ जाना क्या कर दिया, ओके मना कर दिया, इतना दूर ओके नहीं जाएंगे। तो वहाँ से अब प्रॉब्लम होने लगी। स्पेशली प्रॉब्लम ओके ये जो कैरिबियन यानी कि अमेरिका में ओके जो वहाँ पर मेन प्रोड्यूसर था ओके उन लोग के पास, प्रोड्यूसर के पास क्या नहीं था, अब वर्कर्स नहीं थे। वर्कर्स ना होने के कारण वो लोग प्रोडक्शंस नहीं कर पा रहे थे। अब प्रोडक्शंस नहीं मिलेंगे तो फिर ओके यूरोप बाकी फ्रांस, इंग्लैंड ओके वो कैसे अपना व्यापार चलाएंगे। इसीलिए ओके उन लोगों ने एक आ, क्या स्टार्ट किया, सेवनटीन सेंचुरी में ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड वहाँ पर स्टार्ट हो गए। ओके यूरोप से वो लोग बोर्डेक्स और नानतेस, ये पोर्ट का नाम है ओके ये पोर्ट है, पोर्ट है यानी कि बंदरगाह ओके यहाँ से, क्योंकि उस टाइम तो सी रूट का है ओके वो लोग ज़्यादातर यूज करते थे। तो बोर्डेक्स और नानतेस से वो लोग अफ्रीका जाते थे। अफ्रीका में वो लोग स्लेव ओके, क्योंकि अफ्रीका उस टाइम ओके बहुत ही पुअर कंट्री था ओके वहाँ का हालत कुछ ठीक नहीं था, वहाँ के लोग उतना ओके फॉरवर्ड यानी कि डेवलप्ड भी नहीं था। वहाँ पर ओके यूरोप का यानी कि फ्रांस का बहुत सारे बिजनेसमैन जाते थे, वहाँ से लोग खरीदते थे निग्रोस को ओके यानी कि वहाँ के अफ्रीकन पीपल को। उसके बाद वो अटलांटिक ओके ओशंस होकर फिर अमेरिका में वहाँ पर जो प्रोड्यूसर है ओके जो वहाँ पर ये सब प्रोड्यूस करने वाले लोग है ओके उसका ऑनर है, उसे वो स्लेव वो ओके अफ्रीकन लोग बेच देते थे ओके कि ये ले लो और अपना प्रोडक्शंस करो। अब उसके बाद यहाँ के जो प्रोड्यूसर है ओके उसका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। उसके बाद यहाँ पर France and other okay European countries का प्रॉब्लम भी क्या हो गया, सॉल्व हो गया। इस तरह से ओके अब वो लोग फिर से tobacco, sugar, indigo and coffee produce करेंगे एंड वो फिर कहाँ पर ओके सप्लाई होगा, यूरोप में सप्लाई होगा। इस तरह से ओके ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड चल रही थी, यानी कि ओके स्लेव ओके वहां से स्टार्ट हुआ था। अब ये स्लेव को ओके खत्म करना था, तो कैसे खत्म करेंगे ओके, तो इसके बारे में through out eighteen century slavery के बारे में ओके बहुत ही क्रिटिसाइज किया गया ओके फ्रांस में, कि फ्रांस में इतना सारा चेंजेस आ चुके हैं ओके लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, इक्वालिटी की बात करते तो वो जो कॉलोनियल ओके यानी कि कॉलोनीज में जो स्लेव है ओके जो उसके उसे क्या किया जाएगा, उसे ओके फ्री किया जाएगा, उसे स्लेव ही रखेगा, उसे स्लेव रखेंगे तो फिर ओके फ्रेंच रेवोल्यूशंस का ओके मीनिंग ही क्या हुआ, मतलब उसका अर्थ ही क्या हुआ कि फ्रेंच रेवोल्यूशन का मतलब ही था कि ओके फ्रीडम भी लाना, तो उस स्लेव्स को क्या करेंगे। ओके, तो नेशनल असेंबली ने बहुत बार ओके डिस्कस भी किया ओके, लेकिन वो कंफ्यूजन में थे, इसीलिए कंफ्यूजन में थे कि अगर वो लोग ओके उन लोग को फ्री कर देते तो फिर बिजनेसमैन ओके वहाँ के फ्रांस का बिजनेसमैन ओके नेशनल असेंबली या तो ओके वहाँ के गवर्नमेंट के साथ क्या हो जाते, ओके गुस्से में आ जाते, क्योंकि उन लोग का मेन कमाई यानी कि इनकम ही ओके उसके थ्रू हो रहा था। तो फाइनली ओके 1794 में एक कानून बनाया और सब स्लेव्स को क्या कर दिया, फ्री कर दिया। ओके, फ्री करने के बाद वो 10 साल तक रहा, ओके ज़्यादा वो परमानेंटली नहीं रहा। फिर से नेपोलियन बोनापार्ट ने ओके जब फ्रांस को कंट्रोल करना शुरू किया, फ्रांस को रूल करना शुरू किया, ओके नेपोलियन ने फिर स्लेवरी सिस्टम क्या किया, स्टार्ट किया, क्योंकि नेपोलियन को अपना पावर बढ़ाना था ओके एंड उसके हिसाब से ओके उसे कॉलोनीज को भी ओके अपने पास ही रखना था एंड कॉलोनीज में ओके प्रोडक्शंस होना भी बहुत ही ज़रूरी था, इसीलिए ओके उसने फिर से स्लेवरी सिस्टम को क्या किया, स्टार्ट किया। तो फाइनली 1848 में फिर से रेवोल्यूशन हुआ ओके, उसके दौरान फ्रेंच कॉलोनीज में ओके जितना भी स्लेव थे वो सब क्या कर दिया गया, खारिज कर दिया गया, यानी कि स्लेवरी सिस्टम को हटा दिया गया, सब स्लेव्स को क्या कर दिया गया, फ्री कर दिया गया ओके यहाँ पर।